अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त मसालेदार एग की रेसिपी लेकर आई हूँ। या फिर आप जो है Masala Egg Fry भी कह सकते हैं इसे। ये रेसिपी जो है आप रोटी के साथ खा सकते हैं या फिर दाल चावल के साथ भी जो है आपको ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो इस रेसिपी को जो है आप एंड तक देखिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो है आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है हम एग्स को बॉईल कर लेंगे और इस तरह से जो है इसमें कट्स लगा देंगे। इस तरह से जो है हमें निशान बनाना होगा अंडों में। उसके बाद जो है हम एक पैन लेंगे, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल और गर्म होने के बाद जो है ये सारे बॉईल किए हुए एग्स को जो है हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। यहाँ पे जो है हम एग्स ऐड करने के बाद बस एक दो से तीन मिनट जो है आप इसमें जो है ऑयल में फ्राई करें इसी तरह। और उसके बाद जो है हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून चिकन मसाला या फिर चिकन पाउडर आप जो भी कह लें। ये जो है आसानी से आपको रेडीमेड मिल जाएगा। कोई भी ब्रांड का जो है आप यहाँ पे चिकन मसाला यूज़ कर सकते हैं। तो इसे जो है हम दो मिनट के लिए इसी तरह फ्राई करेंगे और उसके बाद जो है इन सारे अंडों को जो है हम निकाल कर साइड में रख देंगे। और इसी तेल में जो है हम और थोड़ा सा तेल डालेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज जो है मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के दो प्याज लिए हुए हैं जिसे मैंने बारीक में कट कर लिया है। और इसे दो मिनट के लिए इसे जो है इसे अच्छे से भून लें तेल में। उसके बाद जो है इसमें डाल दें नमक और एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और फिर हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पिसा हुआ पेस्ट। उसके बाद जो है इसे हम अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे इसी तरह हम सौटे करेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन टमाटर बारीक कटे हुए। इसे भी जो है डालकर हमें अच्छे से भून लेना होगा। तीन से चार मिनट जो है आप अच्छे से कस लीजिए इसे प्याज और टमाटर को। इसे जो है अच्छे से इसी तरह से स्टर करें। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून चिकन पाउडर जो हमने स्टार्टिंग में शुरू में जो है हमने फ्राई करने के लिए यूज़ किया हुआ था। बस वही जो है हम यहाँ पर भी ऐड करेंगे। तो बस दो से तीन मिनट जो है इसी तरह से इसे भून लें और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे आधा नींबू का जूस। इसका जूस जो है अच्छे से निचोड़ के आप इसमें डाल दें और फिर इसमें हम जो फ्राई करके साइड में जो है रखे हुए थे एग्स, वो सारे एग्स को जो है हम इसमें डालकर मिक्स कर देंगे। तो बस अब जो है इस मसाले में हम अंडे को अच्छी तरह से दो से तीन मिनट पकाएंगे इसी तरह। उसके बाद जो है आप फ्लेम को बंद कर दीजिए। तो हमारा मसालेदार Egg fry जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है। लास्ट में जो है आप इसमें धनिया पत्ती जो है इस तरह से थोड़े से बारीक कट करके ऊपर डाल दें, गार्निश कर दें। अगर आपको ये रेसिपी जो है पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए अभी। अल्लाह हाफ़िज़।